अस्सलाम वालेकुम everybody, welcome back to E Sabaq. तो गाइस हमने स्टार्ट की थी एक सीरीज़ ऑन दिल्ली सुल्तानत के ऊपर। हमने दिल्ली सुल्तानत के ऊपर एक सीरीज़ स्टार्ट की थी और आज का ये जो हमारा है ये है पार्ट फोर, ठीक है ना। हमने इससे पहले पार्ट तीन पढ़ चुके हैं जिसमें हमने देखा था इंट्रोडक्शन ऑफ दिल्ली सुल्तानत, हमने देखा था स्लेव डायनेस्टी और हमने तीसरे पार्ट में देखा था खिलजी डायनेस्टी। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का जो हमारा टारगेट है वो है तुगलक डायनेस्टी। आज हम तुगलक डायनेस्टी को डिटेल में पढ़ेंगे, देखेंगे तुगलक डायनेस्टी के अंदर कौन कौन से इंपॉर्टेंट सुल्तान आते हैं उनको हम पढ़ेंगे और उन्होंने कौन कौन से इंपॉर्टेंट चेंजेस किए हैं। अगर हम बोलें तो एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस किए हैं या जो भी लैंड रेवेन्यू के रिलेटेड चेंजेस किए हैं या जो भी मिलिट्री चेंजेस किए हैं, हम आज यहाँ पे वो स्टडी करने की कोशिश करेंगे। तुगलक डायनेस्टी हमारा मेन मुद्दा होने वाला या मेन टारगेट होने वाला, आज हम इस पर फोकस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले कहेंगे कि आप अपने सुल्तान को मोहब्बत बख्शो, वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को, देखते हैं हमारे टॉपिक को। तुगलक डायनेस्टी। सबसे पहले टाइम पीरियड नोट करते हैं इसका। टाइम पीरियड आता है थर्टीन ट्वेंटी से फोर्टीन फोर्टी तक, ठीक है ना। थर्टीन ट्वेंटी से फोर्टीन फोर्टी तक ये इंपॉर्टेंट टाइम पीरियड है किसका, तुगलक डायनेस्टी का। अगर हम हिस्ट्री के अंदर देखें तो तुगलक डायनेस्टी है ये 94 ईयर तक शासन करती है दिल्ली के ऊपर और इसको हम कहते हैं कि दिल्ली की सबसे लॉन्गेस्ट डायनेस्टी। मतलब दिल्ली सुल्तानत के अंदर अगर हम देखें तो नियर अबाउट पांच डायनेस्टीज आती हैं और उसमें सबसे लंबा शासन करने वाली जो है वो है थर्ड नंबर पे आने वाली, जिसका नाम है तुगलक डायनेस्टी और टाइम पीरियड इसका रहता है 94 ईयर। ये बात इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इंपॉर्टेंट रूलर्स की बात करते हैं, इस डायनेस्टी में कौन कौन से इंपॉर्टेंट रूलर्स आते हैं। देखो जो फाउंडर है इसका या जिसने फाउंडेशन रखी थी तुगलक डायनेस्टी का, उसका नाम था गियासुद्दीन तुगलक। इंपॉर्टेंट रूलर है, टाइम पीरियड भी साथ में नोट करते जाए, थर्टीन ट्वेंटी से थर्टीन ट्वेंटी फाइव तक, मतलब पाँच साल का इनका शासन रहता है, पाँच साल ये रूल करते हैं दिल्ली के ऊपर। उसके बाद आ जाते हैं मोहम्मद बिन तुगलक। ये तो क्या बताएं, ये कैसा सुल्तान था, हम डिटेल में इसके बारे में पढ़ेंगे, इसने क्या क्या चेंजेस किए हैं, मतलब कैसी कैसी चेंजेस किए हम डिटेल में पढ़ेंगे। हाँ, ये टाइम याद रखना, इसने ट्वेंटी फाइव मतलब ट्वेंटी सिक्स ईयर तक इसने रूल किया था, काफ़ी लंबा इसका शासन चला था, twenty six year is a big gap, okay. उसके बाद फेरोज शाह तुगलक जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं तुगलक डायनेस्टी के, और इन्होंने अकेले थर्टी सेवन ईयर क्या किया था, हुकूमत की थी। अगर हम देखें तो ये लॉन्गेस्ट थे तुगलक रूलर एंड दिल्ली सुल्तानत के ऊपर, ठीक है ना। उसके बाद हम देखेंगे कि आफ्टर तुगलक कौन से रूलर होते हैं, उन्होंने क्या क्या किया देखेंगे। इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या देखो, हमारे पास पहले गियासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक और फेरोज शाह तुगलक, ये तीन इंपॉर्टेंट रूलर हैं जिन्होंने ऑलमोस्ट सेवेंटी ईयर तक, सिक्सटी एट ईयर हम बोलें या सेवेंटी ईयर तक इन्होंने शासन किया है दिल्ली के ऊपर, ठीक है ना। और उसके बाद जो होते हैं बाकी जो थर्टी या ट्वेंटी ईयर जो भी बचते हैं वो करते हैं बाकी जो भी लेटर तुगलक आते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। देखो पहले पढ़ लेते हैं गियासुद्दीन तुगलक के बारे में थोड़ा सा, क्योंकि ये फाउंडर हैं तुगलक डायनेस्टी के, तो उनके बारे में पढ़ना कंपलसरी बन जाता है। टाइम पीरियड देखो तो पाँच साल का इनका टाइम पीरियड रहता है, ठीक है ना। देखो इनका ओरिजिनल नाम पहले देख लेते हैं, Ghazi Malik killed the last ruler of Khilji dynasty, जिनका नाम क्या था, खुसरन खान, या उनको मुबारक हसन भी कहते थे। ये किस मुबारक हसन को या खुसरन खान को किसने किल किया, गाजी खान ने किया। और थर्टीन ट्वेंटी में क्या होता है, गाजी मलिक जिसका था उसने थुरुन को एक्सेप्ट कर दिया, मतलब थुरुन को अपने अंडर ले लिया और उसने अपना नाम रख दिया गियासुद्दीन तुगलक।
ये पॉइंट आपको याद रखना है कि किस तरह खिलजी डायनेस्टी खत्म होती है और कौन खत्म करता है और खिलजी डायनेस्टी का लास्ट रूलर कौन सा था। ओके, आगे चलते हैं, देख लें। He died in an accident and his son Jona या Ulugh Khan succeeded him under the name of या under the title of Muhammad bin Tughlaq. वो किसी कारण से, किसी इमरजेंसी एक्सीडेंट की वजह से उसकी मृत्यु हो जाती है और उसका बेटा उसको मतलब उसका बन जाता है आगे, जो भी सक्सीड करता है उसको बेटा करता है। और उसका नाम अगर देखें तो जोना खान उसका नाम होता है या उलुग खान उसका नाम होता है, बट वो अपना नाम क्या रखता है, मोहम्मद बिन तुगलक, ये उसका नाम होता है या टाइटल होता है जो रखता है। अगर आप इस बंदे को देखें तो उसने ज़्यादा फोकस किया इरिगेशन पर्पज़ पे, इसने ज़्यादा फोकस किया। आगे देखते हैं तुगलकाबाद, इसने एक फोर्ट बनाया जिसका नाम क्या था, तुगलकाबाद नियर दिल्ली, ठीक है ना। और यहाँ से क्या कर सकता था वो, पूरी दिल्ली पर नज़र रख सकता था, बट फाइनली यहीं से वो गिर कर उसकी मृत्यु हो जाती है थर्टीन ट्वेंटी फाइव में। ये किसकी बात कर रहा हूँ मैं, गयासुद्दीन तुगलक की, ठीक है। गयासुद्दीन तुगलक या जिसको गाजी मलिक कहते हैं, ये उसकी बात हो रही है। आगे चलते हैं, देखो यहाँ पे मोहम्मद बिन तुगलक की बात करें, इसका शासन रहता है थर्टीन ट्वेंटी फाइव से थर्टीन फिफ्टी वन तक और ये रूल करता है ट्वेंटी सिक्स ईयर, छब्बीस साल तक ये इंडिया के ऊपर रूल करता है। और इसका अगर रूल देखें तो ये अजीब तरह का रूल था भाई। ये जो डिसीजन लेता था ये ये डिसीजन बहुत ख़राब तरह के लेता था, मतलब इसके डिसीजन जो थे वो एक लोगों के हित में नहीं थे, मतलब एक डेवलपमेंट की तरफ इसको नहीं लेके जाते थे, बल्कि ये डिजास्टर की तरफ इसको डिसीजन लेके जाते थे। ऐसा नहीं था कि ये अनपढ़ था, इलिटरेट नहीं था, ये बहुत पढ़ा लिखा था, बट हाँ इसको डिसीजन मेकिंग स्किल ज़रा कम थी इसकी, ठीक है ना। पढ़ लेते हैं इसके बारे में। थर्टीन ट्वेंटी फाइव में क्या बनता है, the son of Ghiyasuddin Tughlaq name Jona come to the throne of Delhi. Thirteen twenty five में मोहम्मद बिन तुगलक क्या बन जाते हैं, दिल्ली के किंग या सुल्तान बन जाते हैं। और आगे हम देखते हैं तो आगे क्या होता है, ही इंट्रोड्यूस, उसने क्या इंट्रोड्यूस किया, मैनी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स। किसने, गयासुद्दीन तुगलक ने मैनी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म किए जो हम यहाँ पे डिटेल में पढ़ने वाले हैं। देखो he has five ambitious project, अगर हम देखें तो उसने फाइव एम्बिशियस प्रोजेक्ट स्टार्ट किए थे, ठीक है ना। जब इसी वजह से वो, ये अगर हम इसके जो पांच प्रोजेक्ट थे इसी वजह से उसको डिबेटेबल माना जाता है या उसके ऊपर बहुत ज़्यादा चर्चा की जाती है हिस्ट्री के अंदर। थर्टीन ट्वेंटी सिक्स में क्या करता है ये बंदा, अपने राजा बनने से एक साल बाद क्या करता है, टैक्स, टैक्सेशन इंक्रीज करता है। दुआब, दुआब होता है गंगा रीजन है, उसको दुआब कहते हैं, वहाँ पे इसने टैक्सेशन लगा दी। डिटेल में पढ़ेंगे क्यों किया, ऐसा क्या हुआ। देखो दूसरा थर्टीन ट्वेंटी सेवन में क्या होता है, ट्रांसफर ऑफ कैपिटल कर देता है, अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर देता है, ठीक है। थर्टीन ट्वेंटी नाइन में क्या करते हैं, introduction of token currency, token currency को ले आता है। थर्टीन ट्वेंटी नाइन में एक और काम करता है, प्रपोज करता है खुरासान, जिसको हम इराक भी कहते हैं, उसी की एक्सपीडिशन को प्रपोज करता है। और थर्टीन थर्टी में क्या होता है, कराचिल एक्सपीडिशन इसकी होती है, लेकिन उसको भी कैंसिल कर देता है, ठीक है ना। देखेंगे इसको डिटेल में आखिर इसने ऐसा क्यों किया, पहले देख लेते हैं। थर्टीन ट्वेंटी सिक्स में क्या करता है, ये टैक्सेशन एंड दोआब करता है। The Sultan created a new department for agriculture called Diwan Kohi, ये इंपॉर्टेंट है याद रखना। दीवान कोही किसने स्टार्ट किया था, ये मोहम्मद बिन तुगलक ने स्टार्ट किया था दीवान कोही। हाउस टैक्स को हम कहते हैं गरही और पास्चर टैक्स को हम क्या कहते हैं? चराही। गरही और चराही को इसने टैक्स क्या मतलब इंट्रोड्यूस किया। हाउस टैक्स को हम बोलते हैं गरी और पास्चर टैक्स को क्या बोलते हैं हम? चराही बोलते हैं। और इसने क्या किया? इंक्रीज कर दिया टैक्स कहाँ पे किया? दोआब रीजन में किया, गंगा एंड यमुना दोआब रीजन में किया। Okay, his five project led to revolt. इसके जो प्रोजेक्ट थे फाइव, उसने क्या किया? रिवोल्ट इसके खिलाफ कर दिया लोगों ने। His last days were spend in checking the revolt all together thirty revolt and twenty five year. इसके खिलाफ अगर देखें तो पच्चीस साल का शासन है और मतलब हर साल एक से डेढ़ या एक से दो रिवोल्ट इसके खिलाफ होते रहे और आप देखोगे कि तीस रिवोल्ट के खिलाफ हुए, ठीक है ना। He died in Thatta while campaigning in Sindh against Thuggee. और उसकी डेथ हो जाती है थाटा में जब वो जंग पे गया था या लड़ाई करने गया था, किसके खिलाफ? ठगी के खिलाफ। और ये जो थे ये एक तुर्किश स्लेव थे। अगर हम देखें तो इसने जो टैक्सेशन में टैक्सेशन लगाया था तो आप में उसका रीज़न क्या था? अब देखो लोगों ने क्यों रिवॉल्ट किया, तब वहाँ पे मानसून अच्छी तरह से नहीं था, तब वहाँ पे सूखा पड़ा हुआ था, ड्राउट कंडीशन थी, तो इसने वहाँ पे टैक्स को इंक्रीज़ कर दिया तो लोगों को गुस्सा आया और उसने इसके खिलाफ क्या कर दिया? रिवोल्ट कर दिया। याद रखना, रिवोल्ट कर दिया लोगों ने इसके खिलाफ। तो नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चलते हैं, इंपॉर्टेंट हमारा क्या है? Firoz Shah Tughlaq. Time period note करते जाओ साथ में, थर्टीन फिफ्टी वन टू थर्टीन एटी एट और इसका शासन रहता है longest thirty seven year. He was the cousin of Muhammad bin Tughlaq. याद रखना, he was the cousin of Muhammad bin Tughlaq. After his death the nobles and theologians of the court selected Firoz Shah as the next sultan. ये काम किसका होता था? वो जो सी ओ एम थी या जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर लोगों की होती थी, उन्होंने सिलेक्ट किया किसको? फिरोज शाह तुगलक आफ्टर मोहम्मद बिन तुगलक के। नेक्स्ट पॉइंट देख लें, he created three hundred cities and towns like Firoz Shah Kotla city, Firoz Shah Kotla fort, Hisar Haryana के अंदर और फतेहाबाद हरियाणा के अंदर। हम देखें तो इसने तीन सौ सिटीज़ बनाई और टाउन बनाई है, तो ये एक ग्रेट बिल्डर था अपने टाइम का। ये भी आप इंपॉर्टेंट पॉइंट साथ में नोट करते जाएं। देखो और क्या बनाता है ये, फिरोजाबाद यूपी में बनाता है, फिरोजापुरा यूपी में बनाता है, जूनापुर ये भी यूपी के अंदर बनाता है। तो इसने काफ़ी बिल्डिंग से काफ़ी सिटीज़ काफ़ी टाउन बना रखे हैं अपनी हिस्ट्री में। सुल्तान एस्टेब्लिश ये हॉस्पिटल, जो सबसे इंपॉर्टेंट काम इसने किया दिल्ली में, इसने एक हॉस्पिटल बनाया जिसका नाम क्या रखा था? दारुल शिफा, मतलब चैरिटी हॉस्पिटल। यहाँ पे जो भी आता था उसका इलाज किया जाता था और यहाँ पे मतलब एक किस्म की शिफा वो बख्श के यहाँ से जाता था। A new department was created known as Diwan Khairat. उसने एक नया डिपार्टमेंट स्टार्ट किया जिसका नाम क्या था? दीवान खैरत, to make provision for the marriage of poor girl. अब इसने क्या किया था, एक आजकल की अगर हम देखें तो वेबसाइट होती है ना शादी डॉट कॉम, एक किस्म का इसने क्या दीवान खैरत डिपार्टमेंट ओपन किया था और यहाँ पे जो गरीब बच्चियाँ थी उनकी शादी करवाता था। ये अपने हुकूमत के खर्चे से, मतलब हुकूमत का जो भी ख़जाना था उसके ख़जाने से ये पोर लड़कियों की शादी करवाता था। और इसका सबसे बेस्ट पॉइंट मुझे यही लगा। याद रखना डिपार्टमेंट का क्या नाम था, डिपार्टमेंट का नाम था दीवान खैरत। दीवान बंगादन, दीवान बंगादन एम्प्लॉयमेंट ब्यूरो, ये भी याद रखना कुछ मॉडर्न तरह की इसकी सोच थी। दीवान बंदगन एम्प्लॉयमेंट ब्यूरो में क्या होता है, स्लेव डिपार्टमेंट eight hundred one, one lakh eighty thousand इसके स्लेव होते हैं इसमें। और दीवान इस्तिकाका ओल्ड एज पेंशन ये भी स्टार्ट करता है। ये तीन डिपार्टमेंट याद रखना, दीवान खैरियत होता है मैरिज फॉर पुअर गर्ल, दीवान बंगदन अनएम्प्लॉयमेंट के लिए ये था, एम्प्लॉयमेंट ब्यूरो था ये, और दीवान इस्तिकाका ये था ओल्ड एज पेंशन के रिलेटेड था। ऑलराइट, ठीक है। एस्टेब्लिश इसने किया कि पांच कैनल, कैनल जो थी इन्हें इसको एस्टेब्लिश का लांगा जो थी वो सुतलुज टू होसी जो म्यांमार तक जाती थी ये लैंग्वेज थी, और इसने टुक टेन परसेंट इरीगेशन टैक्स लेना शुरू कर दिया। A new system of taxation according to Quran, ठीक है ना, इसने नए सिस्टम ऑफ टैक्सेशन स्टार्ट की जो शरिया के मुताबिक था। Four kind of tax were sanction, ये चार तरह का टैक्स लेता था। देखो जो भी इसकी जो होती थी वो थोड़ा इस्लाम से इंस्पायर्ड थी। देखो ये जजिया लेता था, जजिया था नॉन मुस्लिम के लिए, आमली नॉन मुस्लिम के लिए याद रखना। ज़कात था मुस्लिम्स के लिए, ये बात याद रखना। इसी तरह से चीज़ें बैलेंस होती हैं। एक टैक्स आप नॉन मुस्लिम पे पोज करोगे तो simultaneously you have to pose another tax for the Muslim, ताकि सोसाइटी में चीज़ें इक्वल रहें और बराबर रहें। उसके बाद खैराज होता था और उसके बाद खुमस होता था। ये बात याद रखना, ये दोनों पे टैक्स लगाता था। ऐसा नहीं था कि मुस्लिम रूलर था सिर्फ मुस्लिम पे टैक्स लगाएगा, नॉन मुस्लिम नहीं, मुस्लिम पे टैक्स नहीं लगाएगा नॉन मुस्लिम पे लगाएगा, ऐसा नहीं था। बल्कि कुरान ने खुद मुस्लिम पे टैक्स लगा के रखा है कि you have to pay this much amount for your state, ठीक है ना, टू परसेंट मानो, थ्री परसेंट मानो। और जो बाकी होते थे, जो अगर हम खैराज देखें या खुमस देखें तो ये सब के लिए होता था कॉमन। जजिया की बात करें तो ये नॉन मुस्लिम पे लगाया जाता है, रिलीजियस टैक्स था, और ये इसने ब्राह्मण को भी इंक्लूड कर दिया। इससे पहले ब्राह्मण एक्सक्लूड किए जाते थे जजिया से, लेकिन इसने ब्राह्मण को भी इंक्लूड कर दिया। ज़कात की बात करें तो टू परसेंट प्रॉपर्टी भी था, और खैराज की बात करें तो equal to the one tenth of the production tax which is equal to the production of land, ठीक है ना। आप देखो ये मुस्लिम और नॉन मुस्लिम दोनों पे लगाया जाता था, यहाँ पे रिलीजन बीच में नहीं आता। आगे चलते हैं तो एक और तरह का था खुमस भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। खुमस अगर देखो, खुमस one of the booty capture during the war, war के दौरान वन ऑफ द फार जो भी आप वहाँ पे हासिल करोगे उसको वन फिफ्थ क्या रखेगा, सुल्तान रखेगा। वन फिफ्थ टू सुल्तान, फोर फिफ्थ टू सोल्जर। जो सोल्जर कैप्चर करेंगे उनको फोर फिफ्थ हिस्सा मिलेगा। बट अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे ये उल्टा हो जाता है, आप देखेंगे अलाउद्दीन वन फिफ्थ देता था सोल्जर्स को और फोर फिफ्थ किसको रखता था, खुद अपने लिए रखता था। तो ये बहुत बड़ी सम है जो अपने लिए वो बचा कर रखता था। Mohammad bin Tughlaq policy affected and administration, देखो उसकी जो पॉलिसीज थी हम देखते हैं। He check the revolt and try to please the noble, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसने रिवोल्ट को कंट्रोल में रखा और जो उसके नोबल से उनको खुश रखने की उसने बहुत ज़्यादा कोशिश की। He focus on those area which could not be easily administrated from the centre, उसने उन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस किया जो ईजिली एडमिनिस्ट्रेट करने के लायक नहीं थी सेंटर से। He therefore no attempt to reassess his authority over South India and Deccan, तो उसने कोशिश ही नहीं की कि वो साउथ इंडिया के ऊपर या दक्कन के ऊपर अपनी अथॉरिटी को क्या करे, री एनफोर्स करे या री गेन करने की कोशिश करे, क्योंकि उसको पता था कि हमारी जो सेंट्रल लेवल है वो ऑलरेडी इतनी ज़्यादा कमज़ोर है। तो उसने क्या सोचा कि जो मेरे पास एरियाज हैं करंटली जहाँ पे मैं फोकस कर सकता हूँ उस पर ज़्यादा फोकस किया जाए और जो नोबल्स हैं उनको ज़्यादा प्लीज़ किया जाए या उनको ज़्यादा खुश रखा जाए, चाहे कि वो रिवोल्ट ना कर पाएँ या कुछ रेबेलियन हमारे खिलाफ ना हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट देख लें आप। He Decreed that whenever a noble died his son should be allowed to succeed his position. ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक पॉइंट इसने हिस्ट्री में इंट्रोड्यूस किया, including his iqta. If he had no son then his son in law and in his absence his slave would be the succeeded. Feroz extended the principle of heredity to army. Soldiers were allowed to rest in peace and to send their place their sons. देखो इसने क्या इंट्रोड्यूस किया, ये याद रखना कि इसने एक सिस्टम इंट्रोड्यूस किया, हेरेडिटी इसने और ज़्यादा एक्सटेंड कर दी। अगर कोई भी नोबल इसके, इसके नोबल अगर मर जाता है इसके मशीरों में से या इसके इंटेलेक्चुअल जो भी एडवाइज़र थे, अगर वो उनमें से कोई मर जाता है तो यहाँ पे उनको रिप्लेस करेगा उनका बेटा। अगर उनका बेटा ना हुआ तो उनका सन इन लॉ जो उनका दामाद होगा वो उनको रिप्लेस करेगा। अगर वो भी नहीं होता तो उनका जो स्लेव होगा वो उनकी जगह पे आ जाएगा या उनको सक्सीड करेगा। और इसने एक और चीज़ इंट्रोड्यूस की, देखो आर्मी एक बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज सेक्टर होता है ना, आर्मी एक बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज या ऑर्गेनाइज हम दोनों यूनिट होते हैं। तो इसने क्या किया, वहाँ पे अगर आर्मी के अंदर कोई, कोई भी आर्मी का बंदा मर जाता है या कोई किसी पोजीशन पे है, सपोज अगर वो सालार है, सपोज अगर वो किसी भी पोजीशन पे है, कोतवाल है, अगर वो मर जाता है तो उसकी जगह कोई और नहीं आएगा बल्कि उसका बेटा आ जाएगा। तो ये हेरेडिटी इसने जो काम किया तो आर्मी में भी इसने इंट्रोडक्शन कर दी किसकी, हेरेडिटी की, ठीक है ना, किनशिप की इसने इंट्रोडक्शन आर्मी के अंदर भी कर दी। The soldiers were not paid in cash but by assessments on land revenue and village, ठीक है, वजीहा। और वो क्या करता था, मतलब लोगों को विलेज दे देता था। फॉर एग्जांपल किसी को कुछ पेमेंट करना है तो जो सोल्जर थे स्पेशली उनको पेड बाई मनी नहीं करता था, बाई पेड बाई लैंड कर देता था। This novel technique of payment led many abuses. अब ये जो अजीब अनोखा तरह का टेक्निक थी इसने पेमेंट की, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा अब्यूज़ होने लगे। भाई तुम मतलब पैसे दो ना, अगर तुम्हारे पास सोल्जर हैं तो तुम उनको कैश दो जिस तरह पहले दिए जाते थे, तो तुम ये क्या दे रहे हो, वो विलेज तुम्हारा वहाँ से तुम टैक्स कलेक्ट कर लो, वो विलेज तुम्हारा वहाँ से तुम टैक्स कलेक्ट कर लो। ये तो टेक्निक थोड़ा अजीब तरह की थी। He prohibited the practice of Muslim womens going to worship at graves of saint. इसने जो इंपॉर्टेंट काम किया, देखो इसको ऐसा लगता था कि जो ये, अ, दरगाह पे औरतें जाती हैं या वहाँ पे जाके सजदा करते हैं या वहाँ पे जाके जो भी मन्नतें मांगती हैं, ये अन इस्लामिक है। इस्लाम में क्या है, इस्लाम में स्ट्रिक्टली मोनोथिज्म को प्रमोट किया जाता है। मतलब आपको सिर्फ खुदा के आगे झुकना और किसी के आगे भी नहीं, चाहे वो जितनी अथॉरिटी रखते हो, चाहे वो कुछ भी क्यों ना हो। इवन तुम्हें पैगंबर से भी नहीं मांगना, जो पैगंबर है, जो मैसेंजर है, जो ये पैगाम लेकर है, तुम्हें उससे भी कुछ नहीं मांगना। तुम्हें सिर्फ किससे मांगना, तुम्हें खुदा से मांगना है या जो क्रिएटर है, जो माइटी अल्लाह, उसी से तुम्हें मांगना है। तो इसने इस चीज़ को इन्फोर्स किसने कहा कि ये जो सेंट्स पे जाते हैं या ये जो सेंट की दरगाह पे जाते हैं, ये जो बड़े बड़े खनकाओं में जाते हैं लोग कुछ मांगने के लिए इन बुजुर्गों से, तो उसने कहा कि ये अन इस्लामिक है और उसने इसको बैन करने की कोशिश की, स्पेशली फॉर वुमेन्स। नेक्स्ट देखते हैं, the two pillars of Ashoka, one from the Topra Haryana and other from the Meerut were brought to Delhi. He died in 1388। तो देखते हैं इसने दो अशोका के पिलर लाए किसके अंदर, दिल्ली के अंदर, एक तो हरियाणा से लाए, एक यूपी से लाए, और इसने ब्रॉड कहाँ पे की, दिल्ली के अंदर। और फाइनली ये ग्रेट किंग मर जाते हैं, इसकी डेथ हो जाती है कब, 1388 में इसकी डेथ हो जाती है। देखो उसके बाद आ जाता है फिरोज शाह तुगलक को अगर हम फर्दर देखें, हिज रूल, इसको अगर हम देखें तो इसका एनालिसिस करें, his rule were marked by peace and tranquillity and credit for it goes to the prime minister Khan Jahan Maqbool. तो उसका एक प्राइम मिनिस्टर था जो हाईएस्ट पोजीशन पर था, उसकी वजह से इसके सुल्तानत में काफ़ी पुरअमनी थी, काफ़ी सुकून था, काफ़ी अमन था।
His order, um, he ordered his official that whenever they attacked a place, they should select handsome and well-born young boys and send them to Sultan or slave. तो ये इसका रूल था कि जहाँ भी आप अटैक करोगे वहाँ पे जो भी खूबसूरत बच्चे होंगे आप उनको कैप्चर करेंगे और आप उनको सुल्तान के पास भेज देंगे। और सुल्तान के पास एक डिपार्टमेंट होता था जहाँ पे ऐसे बच्चों को वेल ट्रेन किया जाता था और उनको फ्यूचर यूज़ किया जाता था। देखो बड़ी बड़ी पोजीशन देने के लिए, एक्सपीडिशन के लिए या अटैक करने के लिए इन बच्चों को यूज़ किया जाता था फ्यूचर में। आफ्टर फिरोज शाह की बात करें 1388 से 1404 तक, ये तीन रूलर हमने पढ़ लिए जो इंपॉर्टेंट रूल इन्होंने किया। उसके बाद अगर हम देखें तो the Tughlaq dynasty could not survive much after Firoz Shah Tughlaq. ये बात याद रखना, तुगलक डायनेस्टी फिरोज शाह तुगलक के बाद सर्वाइव नहीं कर पाई, ठीक है ना। The Malwa, Gujarat, Jaunpur, Saraiki kingdom broke away from the Sultan. ये उसके बाद जाने के बाद ये जो किंगडम से ये दिल्ली सुल्तानत से अलग होना शुरू हो गई। तैमूर इन्वेजन क्या होता है, 1398 और 1399 में तुर्किश चीफ क्रूल था, ये बहुत ज़्यादा कंकरर था from Mongolia and descendant of Genghis Khan, invaded India in 1398 में during the reign of Muhammad Shah Tughlaq. Muhammad Shah Tughlaq के टाइम पे ये क्या करता है, इंडिया को इन्वेड करता है, जो लास्ट रूलर था तुगलक डायनेस्टी का। Timur army mercilessly sacked and plunder Delhi. Timur जब दिल्ली, दिल्ली के अंदर होता है तो उसने कोई मर्सी नहीं दिखाई लोगों पे, उसने दिल्ली को प्लंडर कर दिया, लूट मार, लोगों को कत्लेआम करके चला गया यहाँ से। और उसने बहुत ज़्यादा अपने साथ क्या लिया यहाँ से, जो भी यहाँ पे ख़जाना था या जो भी यहाँ बोले तो यहाँ पे जो भी उसको हाथ में लगा उसने यहाँ पे वेल्थ कलेक्ट की और अपने साथ ले गया वो। Timur return to the Central Asia leaving a nominee name Khizr Khan to rule the Punjab. ये याद रखना, जब तैमूर यहाँ से लौट के चला गया, देखो तुगलक डायनेस्टी का जो शासन था मोहम्मद शाह उसको हराया, और यहाँ से जब तैमूर जाने लगा तो उसने कहा नहीं मैं अपने एक नॉमिनी यहाँ पे रखता हूँ जो रूल करेगा ऑन माई बिहाफ। तो उसका नाम क्या था, खिजर खान था। और उसने यहाँ पे खिजर खान को रखा और खुद चला गया कहाँ, अपने आबाई वतन चला गया पंजाब की तरफ। नहीं, पंजाब पे रूल करने के लिए उसने खिजर खान को रखा और जब वो सेंट्रल एशिया की तरफ जा रहा था तो उसने ये काम किया था। एंड 1404 में क्या होता है, he died while on his expedition to China. और वो जब, अ, मतलब, अ, 1404 में क्या जाता, मर जाता जब वो चाइना की एक्सपीडिशन पे जा रहा था, वहाँ पे जंग करने जा रहा था। खिजर खान की बात करें तो he captured Delhi and was proclaimed the new sultan. He was the first ruler of Sayyid dynasty. Khizr Khan की बात करें तो उसको फर्स्ट रूलर किसका माना जाता है, सैयद डायनेस्टी का फर्स्ट रूलर माना जाता है, ठीक है ना। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो 1404 में क्या होता है, देखो end of the Tughlaq dynasty, यहाँ पे तुगलक डायनेस्टी खत्म हो जाती है and the beginning of new Sayyid dynasty. और यहाँ पे क्या हो जाती है शुरुआत, सैयद डायनेस्टी की शुरुआत हो जाती है। तो ये था आज के हमारा तुगलक डायनेस्टी के ऊपर। देखो आज यहाँ पे मैं एक चीज़ की एडिशन करना चाहूँगा, मैं इसको थोड़ा सेलिब्रेट करके आपको बताऊंगा। देखो मोहम्मद बिन तुगलक जिसको पढ़ा लिखा मूर्ख कहते थे लोग, आखिर ऐसा क्या हुआ था, उसके मैं पांच का नाम है यहाँ पे, ये मोहम्मद बिन तुगलक की बात हो रही है। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ तो ये कौन है ऊपर, मोहम्मद बिन तुगलक है। देखो यहाँ पे हिज फाइव एम्बिशियस प्रोडक्ट को थोड़ा सेलिब्रेट करते हैं। टैक्सेशन इन दोआब, इसने क्या किया, जब दोआब गंगा एंड जमुना का जो रीजन था यहाँ पे इसने टैक्स लगाना शुरू कर दिया। कब, जब मानसून नहीं था, जब बहुत ज़्यादा सूखा पड़ा हुआ तो इसने फ़सलों फ़सलों पर टैक्स लगाना शुरू कर दिया। तो लोगों को अजीब सा लगा, भाई कुछ भी नहीं है, स्टेट को चाहिए कि हमारी सपोर्ट करे, ये उल्टा टैक्स हम पे लगा रही है। देखो इसने ट्रांसफर ऑफ कैपिटल कर दी, ठीक है ना, दिल्ली से साउथ की तरफ ले गया। उसको ऐसा लगता था कि मैं साउथ पे अगर चेक रखना चाहता हूँ तो मुझे कैपिटल वहाँ पर ट्रांसफर करना पड़ेगी, ठीक है ना। बट जब वो वहाँ पे लेके गया, एक ऐसी जगह पे लेके गया जहाँ पे वाटर ही नहीं था, तो वो खुद सुल्तान जाता है, उसने पूरी जनता भी अपने साथ ले ली थी। एक तो सुल्तान तो जाएगा भाई, सुल्तान तो जाएगा, लेकिन सुल्तान के साथ साथ उसकी जो भी राय थी, उसकी जो भी पब्लिक थी, वो अपने साथ ले गया। मतलब जो बूढ़े थे, जो लूले थे, लंगड़े थे, सबको साथ में लेके चला गया कि भाई हम साउथ शिफ्ट हो रहे हैं, वहाँ पे हम एक्सपेंडिचर करेंगे, वहाँ पे फाइट करेंगे, तो आप हमारे साथ चले आओ। दो साल तक वहाँ पे रहा, उसको पता चला यहाँ पे पानी नहीं है, यहाँ पे जो सर्वाइवल है काफ़ी डिफिकल्ट है, तो वापस आ गया। कितना अजीब, देखो ट्रांसफ़र ऑफ कैपिटल में हज़ारों करोड़ों का क्या होता है, हज़ारों करोड़ों यूज़ होते हैं, डॉलर यूज़ होते हैं। तो देखो ये जब वहाँ पे गया होगा फिर वापस आया, कितना खर्चा होएगा। और ये जो पैसे खर्च हो रहे हैं ये सुल्तान के अपने जेब से नहीं हो रहे हैं, ये याद रखना, ये लोकल होते हैं, जो आम जनता होती है उसके पैसे होते हैं, उसकी टैक्स होती है। और ये क्या करता है, इंट्रोडक्शन ऑफ टोकन करेंसी कर देता है, ठीक है ना। देखो क्या होता है इसमें, क्या करता है, पहले सिल्वर होते थे तो इसने क्या यूज़ कर दिया कि आपके बाद पीतल या जो भी लोअर क्वालिटी का जो भी मेटल था उसके कोई, उसने बोला कि अब ये वाले कॉइन चलेंगे, ठीक है ना। ये टोकन करेंसी उसने रुपया वहाँ पे क्या देना शुरू कर दिया। और इससे भी क्या है, जो इन्फ्लेशन था मार्केट के अंदर वो भी ज़्यादा हो गया, लोगों ने फेक करेंसी बनाना शुरू कर दी। उसके बाद देखिए तो इसने एक साल अपनी आर्मी को तैयार किया इराक पे हमला करने के लिए। एक साल के बाद उसको क्या हुआ, एक साल के बाद उसने अपना मूड ही चेंज कर दिया। अब एक साल तक कंटिन्यूली दिन रात आर्मी तैयार हो रही है और एक साल के बाद उसने अपना मूड चेंज कर लिया और हम हमला नहीं करेंगे। उसके बाद अगर क्रुचल एक्सपेंडिचर देखें तो ये चाइना के ऊपर हमला करने गया था, ठीक है ना। आर्मी को, अपनी आर्मी को इसने तैयार किया, बट ये जब हिमालय से जा रहा था इसको लगा कि यार यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा ठंड है और ठंड के कारण ये आधे रास्ते से वापस आ गया। आप हिसाब लगाओ, यहाँ पे छः महीने से यह तैयारी कर रहा था चाइना पे अटैक करने के लिए और आधे रास्ते से वापस आ जाता है, ये सोचकर कि बहुत ज़्यादा ठंड है वापस नहीं चलेंगे। तो इस वजह से हुकूमत को बहुत ज़्यादा लॉस हुआ और वहाँ पे मनी का मतलब बहुत ज़्यादा क्या हुआ, वेस्टेज हुआ या मनी बहुत ज़्यादा ज़ाया होगी। तो इसके कुछ फाइव एम्बिशियस प्लान थे जिसकी प्रोजेक्ट थे जिसकी वजह से हिस्टोरियन काफ़ी इस पर डिबेट करते हैं, कहते हैं कि ये तो पढ़ा लिखा बंदा था लेकिन इसके जो डिसीजन थे वो बहुत तरह के अजीब तरह के थे। ये पता नहीं एक्सपेरिमेंट करता रहता था अपने खुद के साथ, एक्सपेंडिचर के साथ, कुछ भी नहीं पता चलता था क्या कर रहा है ये। दो चलो ये हिस्ट्री में नोटेड है तो हमने इसको डिस्कस करने की कोशिश की यहाँ पे। आज हमने तुगलक डायनेस्टी को ख़त्म किया। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप हमें हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, थैंक यू.